नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल ITI GUIDELINE में। मैं हूं राम व्यास यादव। जैसा कि दोस्तों आप लोगों ने थंबनेल में देखा होगा कि नवोदय विद्यालय के तरफ से, समिति की तरफ से आप लोग के लिए वैकेंसी निकला है। तो इसमें बहुत सारे विद्यार्थी का वैकेंसी निकला है, जिसमें आपका आईटीआई विद्यार्थी को भी मौका दिया गया है। तो आईटीआई विद्यार्थी के लिए कौन-कौन ट्रेड के लिए मौका दिया गया है, कितने पोस्ट हैं उनके लिए, कितने एज है उनके लिए, तो सारा डिटेल मैं बताऊंगा। इस पर आप बने रहें और चैनल पर अगर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, इसलिए कि बहुत सारे विद्यार्थी ऐसे हैं जो कि वीडियो को देखते हैं और सब्सक्राइब नहीं करते हैं। भाई सब्सक्राइब करने में कुछ नहीं जाता, आप लोग फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए, इसलिए कि कोई भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले आप तक पहुँचे, आप को उसका नॉलेज हो और कोई भी नोटिस आपको छूट ना जाए, कोई भी जॉब आपको छूट ना जाए, इसलिए मैं छोटी बड़ी अपडेट आप लोग के लिए लाते रहता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि नवोदय विद्यालय समिति, ठीक है, की तरफ से निकाला गया है। ये कहाँ का है? यूपी का है, उत्तर प्रदेश का है, ठीक है। रिक्वायरमेंट ड्राइव 21-22 सेशन का है। An autonomous organisation under ministry of education. और सबसे बड़ी बात है कि education संस्था में है, इसके लिए बहुत बेटर है। और कौन-कौन से ट्रेड है नहीं है सारी आई मैं जानता हूँ। एक थोड़ा सा एक नज़र इस पर आप लोग डाल लीजिएगा और फॉर्म भरने से पहले आप भी एक बार बढ़िया तरीके से नोटिस को पढ़ लीजिएगा, ठीक है। नोएडा डिस्ट्रिक्ट में आपका वैकेंसी है, ये वहाँ का एड्रेस है। यहाँ पे requirement of assistant commissioner, assistant commissioner, ADM, female staff nurse assistant, section office, ये सारे जो हैं जूनियर आपका बहुत सारे यहाँ पर जो हैं निकाले गए हैं। यहाँ पे देखिए मेन है आई आपका आईटीआई के जो दिया हुआ है, यहाँ पे आपका नीचे में दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे नीचे नीचे में आपको दिया हुआ है, तो सारा डिटेल मैं बताऊंगा। तो आप लोग देखिए, सबसे पहले तो बहुत सारे का पोस्ट है, मैट्रिक पे भी है, इंटर पे भी है और डिप्लोमा के लिए भी है, बहुत सारे के लिए है। यहाँ पे देखिए पोस्ट बाय पोस्ट दर्शाते चल गया है, ठीक है। ये किन के लिए है नहीं है सारा डिटेल। तो मैं सीधे आपको ले चलता हूँ आईटीआई पे कि जो कि आईटीआई के विद्यार्थी कहाँ से कैसे भरेंगे, क्या-क्या उनको चाहिए। तो आइए आपका कितना पोस्ट है नहीं है सारा डिटेल मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे यहाँ पे सभी कुछ आप लोग को जितने भी फैसिलिटी मिलती है ओबीसी में, एससी में, एसटी में, सारे आपको फैसिलिटीज मिलेंगे। और सबसे बड़ी बात है कि इसमें एज जो है बहुत ज़्यादा दिया गया है, ठीक है। एज क्या है, ज़्यादा दिया गया है, जो कि बहुत सारे विद्यार्थियों को मौका मिलने वाला है, ठीक है। तो आइए सबसे पहले मैं वहाँ पे आप लोग को ले चलता हूँ जहाँ पे आप लोग के लिए जॉब का दिया हुआ है।
ये देखिए यहाँ पे आप लोगों को दिया हुआ है, ठीक है। ये जो आपका नोटिस है एम में जो है आपका दिया हुआ है। तो ये ट्रेड जो हमारा है इलेक्ट्रीशियन का है, किनका किनका जॉब है, इलेक्ट्रीशियन का है, ठीक है, आपका वायरमैन का है, ध्यान दीजिएगा किनका किनका है, इलेक्ट्रीशियन का, वायरमैन का है और प्लम्बिंग का है, ठीक है। तो प्लम्बिंग में बहुत सारे ट्रेड आ जाते हैं, वो थोड़ा सा देख लीजिएगा, उसमें फिटर उटर भी आते हैं, आप उसमें देख लीजिएगा क्लियर भरते समय आ रहा है कि नहीं आ रहा है, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, क्या कि इसमें क्लियर दर्शाया नहीं है। प्लम्बिंग सिर्फ लिख दिया तो प्लम्बिंग में बहुत सारे ट्रेड आते हैं, तो आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। अब ये चर्चा करते हैं हम लोग उस पर क्लियर पे। Direct recruit will have the acquire proficiency in the operating PCS and pass such test in this regard as the samiti may require PCS personal computer. देखिए यहाँ पे दिया हुआ कि इलेक्ट्रीशियन और जो है वायरमैन है, प्लम्बिंग है, तीनों हमारा यहाँ पे दिया हुआ पोस्ट तेरह में। पे स्केल जो आपका होगा देखिए लेवल टू में उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ ये आपको है। और एज जो सबसे बड़ी बात है, एज जो आपका है अठारह से चालीस वर्ष है। कितना है एज जो हमारा है, अठारह से चालीस वर्ष के विद्यार्थी फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। सबसे बड़ी बात है इसमें चालीस साल जो दिया है ये बहुत ही लाजवाब और शानदार है, इतना एज तक बहुत कम ही रहता है। क्या क्या चाहिए, टेंथ का पास चाहिए उनका, ITI certificate require equivalent in the trade education wireman plumbing from the recognised institute, ठीक है। तो आप अगर आईटीआई किए हुए हैं इलेक्ट्रीशियन से, वायरमैन से, प्लम्बिंग से, तो आप भर सकते हैं। यहाँ दिया हुआ कि at latest two year experience the electrician installation wire wiring and plumbing work, ठीक है। तो आपको टू इयर्स का एक्सपीरियंस कम से कम बनवा लेना है कहीं से भी। आप कहीं अगर जॉब कर रहे हैं तो वहाँ से आसानी तरीके से बन जाएंगे, और अगर आपके पास एक्सपीरियंस है, आप कहीं से किए हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, वहाँ से आप एक्सपीरियंस लेकर करके फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे दिया हुआ है two year experience in the electrical instruments maintenance of अपने, यानी मेंटेनेंस वाले में आपको काम किया हुआ रहना चाहिए, ठीक है। तो ये आपका, ये आपका नीचे में जो है ये आपका लैब असिस्टेंट के लिए है, अटेंडेंट के लिए है, तो, तो ये हमारा फिटर, ये आपका जो आईटीआई के विद्यार्थी के लिए है, ये पोस्ट, पोस्ट नंबर तेरह में दिया गया है। आप लोग भर सकते हैं, जिनके जिनके पास एक्सपीरियंस है, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट वहाँ से ले लीजिए और आप अप्लाई कर सकते हैं। और आप लोग फॉर्म भरने से पहले पूरा डिटेल पढ़ लीजिएगा। और बहुत सारे विद्यार्थी का भी है, बीटेक का भी है, आपका डिप्लोमा के भी है, टेंथ पास के लिए भी है, ट्वेल्थ पास के लिए भी है, टाइपिंग जो की सीखे हैं उनके लिए भी है। तो अलग-अलग सबके पोस्ट मैं आईटीआई के लिए खास करके बता रहा हूँ।
तो आप लोग ये फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो और इसमें बहुत सारे चीज़ आप लोग को दिए हुए हैं नीचे में, ठीक है। नीचे बहुत सारे जो भी इसमें आपको चाहिए, कितना एग्ज़ाम होगा नहीं होगा, सारा चीज़ आपको इसमें दिया हुआ है। और देखिए यहाँ पे जो दिया हुआ है कि आप लोग के लिए पोस्ट नंबर तेरह जो था उसमें है कि एग्ज़ाम जो होंगे part one, part two, part three, part four में आपका एग्ज़ाम होगा। रीजनिंग जो है पंद्रह क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जनरल अवेयर्स पंद्रह क्वेश्चन पूछे जाएंगे, लैंग्वेज, ठीक है, आपका हिंदी इंग्लिश जो भी है आपका वो तीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। और सब्जेक्ट स्पेशली और नॉलेज जो आपका मेन सब्जेक्ट है उससे साठ क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जो आपका ट्रेड है सब है उससे आपको साठ क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अढ़ाई घंटा के यहाँ पे ड्यूरेशन टाइम दिया जाएगा जिसमें आपको टोटल बना लेना है, ठीक है। तो ये आपका एग्जाम से रिलेटेड है, जो कि इतना एग्जाम में आपको क्वेश्चन आएंगे, बनाना होगा, एग्जाम होगा, आप लोग वहाँ से क्वालिफाई करके जॉब ले सकते हैं। और यहाँ पे जो देख सकते हैं आप लोग, रजिस्ट्रेशन जो आपका शुरू ओपन हो गया है बारह तारीख से, रजिस्ट्रेशन क्लोज होगा दस दूसरा महीना तक होगा, ठीक है। फी डिपॉजिट जो है बारह एक तक होगा आपका। फी क्लोज जो है करने के लिए शुरू जो होगा ओपन होगा आपका बारह तारीख से शुरू हो चुका है और दस तक क्लोज हो जाएगा, ठीक है। टेंटेटिव डेट दस सी बी टी एग्जाम जो आपका होगा नौ तीन दो हज़ार बाईस टू ग्यारह तीन दो हज़ार बाईस, यानी दो तीन डेट में नौ दस ग्यारह तीन डेट में आपके एग्जाम होंगे। मार्च में ही बहुत जल्द एग्जाम भी ले रहा है, इसलिए एग्जाम डेट भी यहाँ पे आपको दिया हुआ है। और एग्जाम देते समय आप लोग ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे देखिए कि there will be negative marking for wrong answer one by fourth marks, यानी आपको नेगेटिव मार्किंग भी है वन बाई फोर्थ में, ठीक है। इसलिए मैं एक एक करके बता रहा हूँ, जो जो मेन मेन पॉइंट है मैं आपको बता रहा हूँ, कोशिश आप लोग को ध्यान रहे। तो नेगेटिव मार्किंग भी है, इस पर आप लोग ध्यान दीजिएगा। सीबीटी एग्जाम बेस्ड होगा, ठीक है। तो I hope दोस्त आप लोग अच्छे तरीके से नोटिस को पढ़ लीजिए और बढ़िया तरीके से। और इस नोटिस को मैं टेलीग्राम पे भी अपलोड कर दूंगा, जो कि टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दिया हुआ है, वहाँ से आप लोग इस नोटिस को आप लोग डाउनलोड, ये लिंक को आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। और टेलीग्राम से ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ से छोटी बड़ी अपडेट जो भी है मैं अपलोड करते रहता हूँ, पीडीएफ अपलोड करते रहता हूँ आईटीआई विद्यार्थी के लिए। तो thank you दोस्तों, कैसा लगा आप लोग जरूर बताइएगा। बाय बाय, फिर मिलते हैं अगले क्लास में अगले टॉपिक के साथ।